Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, आगामी तीन अप्रैल को होने वाले अपर पीसीएस प्री एग्जाम के रिगार्डिंग आज से हमारे YouTube channel Study with Aim पर क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, जिसका पार्ट वन आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड सिक्स पॉइंट थ्री के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह दस बजे और इसका आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब और कहां पर की गई थी और निम्नलिखित में से किसने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना हुई वर्ष अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। कहां पर इसकी स्थापना की गई? कलकत्ता में। कलकत्ता में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना हुई। और सेकंड पार्ट है इसका, निम्नलिखित में से किसने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी? तो तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की देवेंद्र नाथ ठाकुर ने। देवेंद्र नाथ ठाकुर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की। तो देखिए 1839 कलकत्ता और देवेंद्र नाथ ठाकुर, इस हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, 1839 कलकत्ता और देवेंद्रनाथ ठाकुर। देखिए, तत्वबोधिनी सभा की बात करें तो तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्रनाथ ठाकुर ने कलकत्ता में 6 अक्टूबर 1839 को, 6 अक्टूबर अठारह सौ उनचालीस ईस्वी को की थी। कभी-कभी बाय डेट भी पूछ लिया जाता है, तो ये ध्यान रखिए। और इस सभा का उद्देश्य क्या था? इस सभा का उद्देश्य धार्मिक विषयों पर चिंतन तथा उपनिषदों के सार का प्रसार करना था। और आरंभ में इसका नाम क्या था? आरंभ में इसका नाम था तत्वरंजनी। आरंभ में इसका नाम तत्वरंजनी सभा था और ये ब्रह्म समाज से टूटकर अलग हुए कुछ लोगों द्वारा स्थापित एक संघ था। बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? तत्वबोधिनी कर दिया गया। और देखिए अठारह सौ उनसठ ईस्वी में, अठारह सौ उनसठ ईस्वी में पुनः इस सभा का विलय ब्रह्म समाज में कर दिया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना कब की गई थी और विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है और भारत को विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की सदस्यता कब मिली थी? तो ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखिए, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी वीपो की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में वीपो की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। और देखिए, भारत को विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की सदस्यता कब मिली? वर्ष 1975 ईस्वी में। तो देखिए 1967 जिनेवा और 1975। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए, वीपो के फुल फॉर्म की बात करें तो वीपो का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है, यानी कि विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। और यह संयुक्त राष्ट्र की सबसे पुरानी एजेंसियों में से एक है। ध्यान दीजिएगा, वीपो जो है ये संयुक्त राष्ट्र की सबसे पुरानी एजेंसियों में से एक है और इसका गठन वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में इसका गठन वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में रचनात्मक गतिविधियों को प्रोत्साहित करने और विश्व में बौद्धिक संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। और प्रत्येक वर्ष 26 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। तो देखिए, एमरेलिडेसी कुल का सदस्य है ये लहसुन, ये ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा लेग्यूमिनेसी इसका संबंध है राजमा से, मालवेसी कुल का संबंध है भिंडी से। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित शासकों को उनके शासनकाल के आधार पर कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए, आपके सामने शासक दिए हैं मोहम्मद रंगीला, अहमद शाह और आलमगीर द्वितीय। तो देखिए, मोहम्मद रंगीला शाह, इसके शासनकाल की बात करें तो 1719 से लेकर 1748 ईस्वी तक मोहम्मद रंगीला का शासनकाल रहता है। अहमद शाह की बात करें तो 1748 से लेकर 1748 से लेकर सत्रह सौ चौवन तक अहमद शाह का शासनकाल रहता है। और आलमगीर का शासनकाल, आलमगीर द्वितीय का सत्रह सौ चौवन से लेकर सत्रह सौ अट्ठावन तक रहता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और तीन, ऑप्शन थर्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सन भी आप नोट डाउन जरूर कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आगामी एग्जाम के लिए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में उदंती सीतानदी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है और निम्नलिखित में से किस राज्य में इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो सबसे पहले पार्ट वन देख लेते हैं कि इनमें से उदंती सीतानदी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है। तो उदंती सीतानदी वन्यजीव अभ्यारण्य ये किस राज्य में? छत्तीसगढ़ राज्य में, छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है उदंती सीतानदी वन्यजीव अभ्यारण्य। और इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, छत्तीसगढ़ और तमिलनाडु। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए उदंती सीतावनी वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो उदंती वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध अभ्यारण्यों में से एक है और यह अभ्यारण्य जंगली भैंसों के की बहुतायत के लिए प्रसिद्ध है। जंगली भैंसों की बहुतायत यहाँ पर पाई जाती है तो इसके लिए ये प्रसिद्ध है। और इस वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना कब की गई? इस वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना की गई उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। ध्यान दीजिएगा, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना की गई थी। और देखिए छत्तीसगढ़ में एक वन्य जीव अभयारण्य और है, इसका नाम क्या है? अच, अचानक मर, अचानक मर है इसका नाम, नोट कर लीजिए, अचानक मर वन्य जीव अभ्यारण्य। ये कहाँ पर? ये भी आपके छत्तीसगढ़ राज्य में ही स्थित है। और देखिए आपका आनेम मलई, आनेम मलई बाघ अभ्यारण्य, जिसका पुराना नाम क्या था? इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य। आनेम मलई बाघ अभ्यारण्य जिसका पुराना नाम था गा, गांधी वन्यजीव, इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य। और यह अभ्यारण्य तमिलनाडु राज्य के कोयम्बटूर और तिरुपुर जिले में विस्तारित है। ये ध्यान रखिएगा, विस्तारित है, ये आनेमलई पहाड़ियों में विस्तारित है और ये एक संरक्षित क्षेत्र है। ये ध्यान रखें, रखेंगे, ये एक संरक्षित क्षेत्र है इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य। और इसकी स्थापना कब की गई? वर्ष 1976 में इसकी स्थापना की गई। और बात करें कर्नाटक राज्य की, तो कर्नाटक राज्य में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है? भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य है कर्नाटक राज्य में। और भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कर्नाटक राज्य के चिकम, चिकमगलूर जिले में स्थित है, चिकमगलूर जिले में स्थित है। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? चिकमगलूर जिले में स्थित बाघ के लिए संरक्षित क्षेत्र है भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य, बाघ के लिए ये संरक्षित किया गया है। और देखिए भारत की प्रोजेक्ट टाइगर नामक परियोजना के अधीन ये आता है, ये ध्यान रखेंगे। और इसकी स्थापना कब हुई? वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना की गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिएगा जम्मू कश्मीर, जम्मू और कश्मीर में दोस मोचे महोत्सव मनाया जाता है, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो करेक्ट विकल्प का ही चयन करना है। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए हार्नबिल महोत्सव की बात करें तो ये कहाँ पर मनाया जाता है? हार्नबिल महोत्सव मनाया जाता है आपके नागालैंड में। और आपका उगादी महोत्सव की बात करें तो ये मनाया जाता है कर्नाटका में। और आपका चापचार कुट महोत्सव मनाया जाता है कहाँ पर? मिजोरम में। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए इनमें से हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1924 में। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? सचिंद्र नाथ सान्याल ने इसकी स्थापना की थी। और कहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी? कानपुर में। ये ध्यान रखेंगे, कानपुर में इसकी स्थापना हुई थी। कहाँ पर हुई थी ये भी पूछा जा सकता है आपसे। तो कानपुर में इसकी स्थापना हुई थी। और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना वर्ष 1928 ईस्वी में हुई। भगत सिंह ने इसकी स्थापना की। भगत सिंह ने इसकी स्थापना की थी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या? ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सचिंद्र नाथ सान्याल और 1928। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की सचिंद्र नाथ सान्याल ने वर्ष 1924 ईस्वी में और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की गई भगत सिंह के द्वारा 1928 ईस्वी में। तो ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन भारतीय स्वतंत्रता के लिए सशस्त्र संघर्ष के माध्यम से ब्रिटिश राज को समाप्त करने के उद्देश्य को लेकर गठित एक क्रांतिकारी संगठन है और आज भी यह संगठन सक्रिय है। वर्ष 1928 तक इसे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के रूप में जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं बहती है? देखिए, नर्मदा नदी बताना है कि जो आपके ऑप्शन दिए हैं इनमें से किस राज्य से होकर नहीं बहती है, और कृष्णा नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं बहती है। तो सबसे पहले नर्मदा नदी की बात करें, नर्मदा नदी कहाँ से होकर बहती है ये ध्यान रखिए, नोट कर लीजिएगा। नर्मदा नदी जो है ये किन राज्यों से? मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र राज्यों से होकर बहती है कौन सी नदी? नर्मदा नदी। और कृष्णा नदी जो है ये महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना, तेलंगाना, इसके अलावा आंध्र प्रदेश, तो इन राज्यों से होकर बहती है आंध्र प्रदेश। इन राज्यों से होकर बहती है कौन सी नदी? कृष्णा नदी। तो देख लीजिए, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र से होकर बहती है नर्मदा नदी, और कृष्णा नदी होकर बहती है कहाँ से? महाराष्ट्र से, कर्नाटक से और तेलंगाना से, इसके अलावा आंध्र प्रदेश राज्यों से होकर बहती है। तो जो छूट गया वो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। तो क्या छूट गया? देखिए, झारखंड और छत्तीसगढ़ छूट गया था। तो ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ये ध्यान रखना है कहाँ से होकर बहती है, ये आपको पता होगा तो आप करेक्ट कर लेंगे आंसर। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह या टर्मिनल प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है Rio de Janeiro, Brazil. Option second बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, मध्य कंधार और मैसूर को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साम्राज्य में कब मिला लिया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य कंधार को मिलाया गया ईस्ट इंडिया कंपनी में, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में किस वर्ष? वर्ष 1834 ईस्वी में। और मैसूर को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साम्राज्य में कब मिला लिया गया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1831 में। तो 1834 और 1831 ये है आपके ऑप्शन फर्स्ट में। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लेना है आपको। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। डेली आपको ये सीरीज़ प्रोवाइड कराई जाएगी, तो कल से टाइम बता दिया जाएगा कब आपको प्रोवाइड कराई जानी है। टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा टाइमिंग इस क्लास की कब रहेगी कल से। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? तो इनमें से सुमेलित विकल्प कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहले ऑप्शन फर्स्ट में जो दिया है आपका गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, इसकी बात करें तो गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर स्थित है? ये छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है, बिल्कुल सही है। और इसे संजय राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं। आपका जो गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है इसको ही संजय राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है। और इसकी स्थापना कब हुई? वर्ष 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। और देखिए केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर? ये भी आपके मणिपुर राज्य में ही स्थित है, बिल्कुल करेक्ट है सेकंड वाला भी। और यह पूर्वोत्तर भारत में स्थित 40 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वह विश्व में इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। ध्यान रखिएगा, विश्व में इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। और यह किस राज्य में? मणिपुर राज्य में स्थित। और यह मणिपुर की विश्व प्रसिद्ध लोकटक झील में, लोकटक झील का ये अभिन्न हिस्सा है। ये ध्यान रखिए, मणिपुर राज्य में विश्व प्रसिद्ध लोकटक झील का ये अभिन्न हिस्सा है। कौन सा? केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ये ध्यान रखेंगे। और यह भारत के संकटग्रस्त संगई, भारत में संकटग्रस्त संगई का एकमात्र निवास स्थान है। और इसकी स्थापना कब हुई? वर्ष 1977 में इसकी स्थापना की गई। और आपके महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? ये है आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो पहले के तीन ऑप्शन तो आपके बिल्कुल करेक्ट है और आपका जो सुमेलित नहीं है ये कौन सा है? राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान, जो कि किस राज्य में? मध्य प्रदेश में ना होकर ये किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ पर स्थित है? ये है आपके कर्नाटक राज्य में। नोट कर लीजिए, कर्नाटक राज्य में स्थित है राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान। और राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान को ही नागरहोल नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। आपसे पूछा जा सकता है, बताइए नागरहोल किस राष्ट्रीय उद्यान को नागरहोल नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है? तो किसको? राजीव गांधी नेशनल पार्क को ही नागरहोल नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। और इसकी स्थापना कब की गई ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगला देखिए, कुमाऊं मंडल विकास निगम की स्थापना की गई थी। कुमाऊं मंडल विकास निगम की स्थापना कब की गई? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ष 1976 ईस्वी में। वर्ष 1976 ईस्वी में कुमाऊं मंडल विकास निगम की स्थापना की गई। और सेकंड पार्ट है इसका, सुंदरढूंगा हिमानी किस जिले में स्थित है? तो सुंदरढूंगा हिमानी, सुंदरढूंगा ग्लेशियर ये किस जनपद में? बागेश्वर जनपद में स्थित है। आप सभी लोग आठ बजे वाली सीरीज़ हमारी चलती है स्पेशली उत्तराखंड की, तो वो सीरीज़ आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। वो सीरीज़ आपके आगामी अपर पीसीएस प्री एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे ज्वाइन जरूर कीजिएगा। तो देखिए 1976 और बागेश्वर, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर की नियुक्ति कब की गई थी और एडवर्ड गार्डनर को नेपाल का ब्रिटिश आयुक्त बनाकर कब भेजा गया था? तो पहले पार्ट की बात करें तो कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर की नियुक्ति की गई थी कब? वर्ष 1815 ईस्वी में। कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर की नियुक्ति 1815 ईस्वी में की गई थी और 3 मई 1815 ईस्वी में 3 मई 1815 ईस्वी में एडवर्ड गार्डनर, ध्यान दीजिएगा 1815 ईस्वी में एडवर्ड गार्डनर ब्रिटिश कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर नियुक्त हुए थे। और एडवर्ड गार्डनर का कार्यकाल कितना रहा? कुल 9 महीने का कार्यकाल रहा एडवर्ड गार्डनर का। और इसका सहायक कौन था? ट्रेल। ट्रेल जो था ये एडवर्ड गार्डनर का सहायक था। और एडवर्ड गार्डनर को नेपाल का ब्रिटिश आयुक्त बनाकर कब भेजा गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1816 में। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 1815 और 1816। तो ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिएगा, आई होप आपको पसंद आ रही होगी वीडियो, आपको समझ में आ रहा होगा। अगला देखिए, कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई में तीन विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन से पहले या अठारह सौ सत्तावन के बाद स्थापित किए गए। आपको बताना है कि कलकत्ता, मद्रास, बम्बई में तीन विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी ये अठारह सौ सत्तावन से पहले किए गए थे या बाद में किए गए थे। पहला क्वेश्चन ये है। सेकंड पार्ट है इसका, गवर्नर जनरल या वायसराय के शासनकाल के दौरान कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सबसे पहले पार्ट वन की बात करें तो कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई में तीन जो विश्वविद्यालय बनाए गए थे ये इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ही की गई थी। अठारह सौ सत्तावन में ही कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई में तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए गए थे। और देखिए governor general Lord Canning, Lord Canning के शासनकाल के दौरान कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे में तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए गए थे। किसके दौरान? लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल के दौरान। तो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित नहीं की जाती है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सी रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित नहीं की जाती? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? वैश्विक असमानता संकट रिपोर्ट। वैश्विक असमानता संकट रिपोर्ट जो है ये ऑक्सफॉम इंटरनेशनल के द्वारा जारी की जाती है। बाकी जो तीनों हैं आपके वैश्विक प्रतिस्पर्धा रिपोर्ट, वैश्विक लैंगिक रिपोर्ट और वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट, ये किसके द्वारा? ये विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित की जाती है। और आपका जो वैश्विक असमानता संकट रिपोर्ट है ये किसके द्वारा? ऑक्सफॉम इंटरनेशनल के द्वारा जारी की जाती है। ये ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। और देखिए विश्व आर्थिक मंच स्विट्जरलैंड में स्थित एक गैर लाभकारी संस्था है और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है कोलोग्नी में। कोलोग्नी में विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय है। और विश्व आर्थिक मंच की स्थापना वर्ष 1971 ईस्वी में हुई, ये पॉइंट भी याद रखें, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं और निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 123। और सेकंड पार्ट है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय की सलाह देने की शक्ति से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? तो ये दिए गए हैं किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 143 में। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 123 और अनुच्छेद 143। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। देखिए गवर्नर जनरल की बात करें, यहाँ पर राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है ये इससे संबंधित प्रावधान किए गए हैं 123 में। और यहाँ पर अगर पूछा जाए आपसे कि गवर्नर को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है ये किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 213। गवर्नर की अध्यादेश जारी करने की शक्ति से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं अनुच्छेद 213 में। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? तो देखिए केरल राज्य की बात करें तो केरल राज्य में 140 विधानसभा सीटें हैं। असम की बात करें तो असम राज्य में कितने हैं? 126 विधानसभा सीटें हैं। ओडिशा राज्य की बात करें तो ओडिशा राज्य में एक सौ सैंतालीस विधानसभा सीटें हैं। और उत्तराखंड में कितनी विधानसभा सीटें? 70 विधानसभा सीटें हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए संविधान के अनुच्छेद 170 के तहत, संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 170 के तहत विधानसभा गठन का प्रावधान किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्य 500 व न्यूनतम सदस्य साठ हो सकते हैं। राज्य विधान मंडल की बात करें तो राज्य विधान मंडल से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। अगला देखिए, पौधे की अति संकटग्रस्त प्रजाति पोलीगाला भारत के किस राज्य में पाई जाती है? और पौधे की संकटग्रस्त प्रजाति सिलोटम नुडुम भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो पार्ट वन सबसे पहले देखिए, संकटग्रस्त प्रजाति पोलीगाला जो है ये भारत के किस राज्य में? ये भारत के गुजरात राज्य में पाई जाती है, गुजरात राज्य में। और पौधे की संकटग्रस्त प्रजाति सिलोटम नुडुम, सिलोटम नुडुम जो है ये किस राज्य में? कर्नाटक राज्य में पाई जाती है, कर्नाटक राज्य में। तो इस हिसाब से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात और कर्नाटक, ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा, आसियान की स्थापना कब की गई थी और निम्नलिखित में से कौन सा देश 1999 में आसियान का दसवां सदस्य बना? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आसियान की जो स्थापना हुई थी ये कब हुई थी? 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को आसियान की स्थापना हुई थी और आसियान में कुल 10 सदस्य देश हैं। अब कौन से ये सदस्य देश हैं ये आप नोट कर लीजिए। पहला है ब्रुनई, दूसरा है Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और कंबोडिया। तो ये 10 सदस्य देश हैं आसियान के, ये ध्यान में रखिए। और आसियान वर्ष 1999 में, वर्ष 1999 में आसियान का दसवां सदस्य देश कौन सा बना? इसका राइट आंसर हो जाएगा कंबोडिया। कंबोडिया बना था वर्ष 1999 में आसियान का दसवां सदस्य देश। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका 1967 और कंबोडिया, ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिएगा। देखिए आपके लिए यहाँ पे सीरीज़ चलाई जाती है मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो आप अपने दोस्तों के साथ इस सीरीज़ को जरूर शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे तभी हम आगे इसको कंटिन्यू रखेंगे इस क्लास को। अगर कुछ ही लोग देखते हैं तो फिर उसके लिए इसको यहीं पे स्टॉप कर दिया जाएगा। तो आप सभी के हाथ में ही है, आगे आपको ये क्लासेस चाहिए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल एक वन्यजीव अभ्यारण्य की श्रेणी में नहीं आता है? तो कौन सा स्थल है जो वन्यजीव अभ्यारण्य की श्रेणी में नहीं आता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बांधवगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। देखिए बांधवगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य नहीं है, ये क्या है? टाइगर रिजर्व है।
टाइगर रिजर्व है Bandhavgarh tiger reserve. Bandhavgarh tiger reserve ये किस राज्य में? मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश राज्य में ये लोकेटेड है। और इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? ये आपके है तमिलनाडु में, तमिलनाडु राज्य में है। भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य बताया मैंने अभी आपको, कर्नाटका में है, कर्नाटक में ये है। और उदंती सीता नदी वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी आपको बताया ये कहाँ पर इस, इसका है, कहाँ पर ये स्थित है? छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में स्थित है उदंती सीता नदी वन्यजीव अभ्यारण्य। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको नोट जरूर कर लें। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है। एक तरफ आपके राज्य दिए हैं, दूसरी तरफ आपके त्योहार दिए हैं, तो कौन सा राज्य, किस राज्य में कौन सा त्योहार मनाया जाता है ये करेक्ट करना है। गलत विकल्प इसमें से बताना है कि कौन सा करेक्ट नहीं है। तो देखिए कर्नाटक राज्य की बात करें, कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है उगादी, केरल राज्य में विशु मनाया जाता है, मणिपुर में मनाया जाता है चांगकुट, और मध्य प्रदेश में गंगा दशहरा। ये आपका करेक्ट नहीं है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। गंगा दशहरा जो है ये किस राज्य में? उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य में मनाया जाता है गंगा दशहरा। उत्तराखंड राज्य वाले जितने लोग हैं उनको तो पता ही है गंगा दशहरा कहाँ पर, उत्तराखंड में ही मनाया जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में सामुदायिक विकास एवं पंचायती राज पर एक सीमित एक समिति का गठन 1976 में किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इनमें से किसकी अध्यक्षता में सामुदायिक विकास एवं पंचायती राज का एक समिति का गठन वर्ष 1976 में किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीमती दया चौबे, ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, समुद्रयान परियोजना नामक भारत के पहले मानवयुक्त महासागर मिशन का शुभारंभ केंद्रीय राज्य मंत्री पृथ्वी विज्ञान डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा डैश में किया गया। कब किया गया, ये कहाँ पर किया गया, ये बताना है कि समुद्रयान परियोजना नामक भारत के पहले मानव युक्त, युक्त महासागर मिशन का शुभारंभ केंद्रीय राज्य मंत्री पृथ्वी विज्ञान डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा कहाँ पर किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ पर, चेन्नई में किया गया था। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, उत्तराखंड राज्य में पहली बार फरवरी 2019 में पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन का आयोजन किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में पहली बार फरवरी 2019 में पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन का आयोजन किया गया था। कहाँ पर? ऋषिकेश में, उत्तराखंड के ऋषिकेश में किया गया था। और ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। ऋषिकेश की बात करें तो ये देहरादून का एक उपनगर है, देहरादून का उपनगर है ऋषिकेश। केदारखंड में ऋषिकेश को क्या कहा गया है? कुब्जा मृग कहा गया है।
केदारखंड में ऋषिकेश को कुब्जा मुरक कहा गया है। ऋषिकेश जो है ये गंगा व चंद्रभागा नदी के संगम पर स्थित है और केंद्र सरकार ने ऋषिकेश व हरिद्वार को भारत के पहले जुड़वा राष्ट्रीय विरासत शहरों का खिताब दिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट देखिएगा, सबसे अधिक प्रमुख बंदरगाहों की संख्या वाले भारतीय राज्य का नाम बताना है। सबसे अधिक प्रमुख बंदरगाहों वाली संख्या वाले भारतीय राज्य का नाम क्या है? इसका नाम है तमिलनाडु। और सेकंड पार्ट है इसका, माल ढुलाई की मात्रा के आधार पर भारत के सबसे बड़े बंदरगाह का नाम बताना है। तो माल ढुलाई की मात्रा के आधार पर भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? कांडला बंदरगाह। कांडला बंदरगाह। तो तमिलनाडु और कांडला बंदर बंदरगाह। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर्थ। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आउट ऑफ फिफ्टी आप, आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।